साब सुनिए आप कहा जा रहे हैं? गाव में छट मता का तेवार मनाया जा रहा है, मैं वहीं पर जा रहा हूं हम लोग भी वहीं जा रहे हैं, हमें भी साथ लेकर चलिए ठीक है, बैठीए सुनिए छट घाट पे तो बहुत भीड़ है वहाँ तक गाड़ी नहीं जा पाएगी हमें पैदल ही जाना होगा ठीक है अरे यहाँ तो कोई नहीं है गाड़ी में चाभी भी है इसे उड़ा देता हूँ इसे क्या हो गया वापस आरे भागना पड़ेगा पुजा सुनो मैं आफिर जा रहा हूँ तुम्हें तो पता ही है कि मेरे भाई का दिमागी हालत ठीक नहीं है इसका ख्याल रखना कि यह बाहर न जाए ठीक है जी आप चिंता मत करिये जाए ठीक है ये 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 अरे इस पागल ने तो मेरा दिमाग खराब करके रख दिया है अरे मैं इसका क्या करू चलू ठीक है चल निकल जा पागल करीका अरे ये तो मेरा भाई है ये यहाँ पर क्या कर रहा है अरे भाई तु घर से बाहर क्यों आया क्या उसकी इतनी हिमत उसने मेरे भाई को घर से बाहर निकला है तू चल मैं उसे भी बताता हूँ सुनिये जी ये दोनों भाई भेहन तो नाक में दम करके रख दिया है आपका सारा कवाई तो इन लोगों की पुजापट में खतम हो जा रहा तो इस घर में ओ रहेंगा तो मैं रहूंगी भाईया प्रभु सिर्राम जी का प्रसाद खतम हो गया कुछ पैसे दे दिजिए सुन इन फालतु के कामों के लिए मेरे पास पैसे नहीं है और हाथ वे इतना ही पुजापट करना है तो अपने राम जी को पकड़ाओ लेका आयो द्ध्याचले जाओ ये प्रभु सिर्राम जी आपको प्रसाद सगाने के लिए मेरे पास पैसे नहीं मैं क्या करूं तुम चिंता क्यों करते हूं, मैं हूँ ना अरे बेह ने यह दखी इतने सारे पैसे इतने पैसे तो हमों प्रोश्री राम जी के लिए धेया सारे प्रसाद खर देंगे जैस्री राम चल बेहां चलता है प्रसाद खर देंगे चलो बिट्टा मुझे प्यास लगी में पानी पीकर आती हैं तुम्हें ही पिरहना हट जाओ हट जाओ गारी का ब्रेक फेल है अरे जल्दी वहाँ से हटो अरे मेरे बच्चा तू ठीक है वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करें